नमस्कार बच्चों, मैं मनोज कुमार शर्मा आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं राजस्थान सरकार और वेदांता के सीएसआर इनिशिएटिव ekaksha में, जिसके टेक्निकल पार्टनर है mission gyan. बच्चों, हम क्लास बारह की गणित का अध्याय दस सदिश बीजगणित वेक्टर एल्जेब्रा का अध्ययन कर रहे हैं। पिछले सेशन में हमने प्रश्नावली 10.4 के उदाहरणों को हल करना सीखा है। बच्चों, आज के इस सेशन में प्रश्नावली 10.4 के प्रश्न संख्या 1 से लेकर के प्रश्न संख्या 6 तक के प्रश्नों को हल करना सीखते हैं। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन संख्या एक। ए वेक्टर और बी वेक्टर हमें दिया हुआ है और A vector cross B vector का परिमाण हमें पूछा है। तो हम तो जानते हैं कि A vector cross B vector को हमें हल करना है, तो आई जे के सारणी की सहायता से अपन इसको सोल्व करते हैं। तो ए वेक्टर दिया हुआ है I minus seven J plus seven K, अर्थात इसके घटक ले लेते हैं तो वन माइनस सेवन सेवन। इसी प्रकार से बी वेक्टर दिया हुआ है और उसके घटक हैं थ्री माइनस टू और टू, और इसको सोल्व करना आता है तो सोल्व कर लेते हैं, और सोल्व करने से हमें ए क्रॉस बी प्राप्त होगा, अर्थात आई कैप, देखिएगा इसको छोड़ना है, इसको छोड़ना है, तो सेवन टू और माइनस का है तो माइनस फोर्टीन, और यहाँ से देखिए ये भी माइनस फॉर्मूले का और ये माइनस यहाँ पे है तो ये प्लस ये fourteen minus J cap, J cap के लिए देखो इसको छोड़ना है, इसको छोड़ना है, अर्थात टू वन जा टू, तो यहाँ पे टू और यहाँ पे माइनस ट्वेंटी वन। ऐसे ही प्लस के कैप के लिए देखिएगा इसको छोड़ देना, इस लाइन को छोड़ना है, अर्थात माइनस टू, तो यहाँ पे माइनस टू, और ये माइनस है तो माइनस फॉर्मूले का, तो माइनस माइनस प्लस, यहाँ पे सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो plus twenty one is equal to यहाँ तो जीरो आई कैप, यहाँ पे देखो माइनस नाइनटीन और माइनस बाहर है तो plus nineteen J cap plus यहाँ पे देखो नाइनटीन और बाहर प्लस का है तो प्लस के नाइनटीन के कैप। ये अपने पास में A vector cross B vector प्राप्त हो गया। हमें निकालना है A vector cross B vector का परिमाण, अर्थात A vector cross B vector का परिमाण इक्वल टू जीरो का स्क्वायर प्लस नाइनटीन का स्क्वायर प्लस नाइनटीन का स्क्वायर का अंडर रूट। तो देखिए नाइनटीन का स्क्वायर लिखते हैं और नाइनटीन का स्क्वायर लिखते हैं। ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि नाइनटीन का स्क्वायर अगर वर्गमूल से बाहर लेंगे तो बाहर आकर के नाइनटीन होगा, तो यहाँ तो लिख लेते हैं नाइनटीन और अंडर रूट में यहाँ पे वन और यहाँ पे वन, इसलिए नाइनटीन रूट टू, और यही हमारा आंसर है। ठीक है बच्चों, तो ऐसे अपन क्वेश्चन को सोल्व कर लेते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन दो।
सदिश a प्लस बी और a माइनस बी की लंब दिशा में, और लंब दिशा में अर्थात मान लेते हैं कि ये वेक्टर a है, ये वेक्टर b है और इनके बीच का कोण ये थीटा है, तो लंब दिशा में कहाँ होता है, ये होता है एन कैप, और उसके लिए अपन करते हैं A vector cross B vector, वो कहाँ होगा, इन दोनों के लंब, ए वेक्टर और बी वेक्टर के कहाँ होगा, लंब दिशा में होगा। ये एक तल हो गया, इनके लंब दिशा में कौन सा तल होगा, ये वाला, ये इसके लंब दिशा में। तो हमें क्या, अरे यहाँ पे ये निकालना है पहले, फिर ये निकालना है, फिर उसके बाद में हमें उसका लंब दिशा में निकालना है, तो ए क्रॉस बी निकालना है। तो देखिएगा, तो ए वेक्टर दिया हुआ है, बी वेक्टर दिया हुआ है, तो पहले ए प्लस बी वेक्टर निकालते हैं। तो A vector is equal to three I cap plus two J cap plus two K cap. ऐसे ही बी वेक्टर दिया हुआ है is equal to I cap plus two J cap plus two minus two K cap. तो पहले अपन A vector plus B vector निकालते हैं, अर्थात थ्री प्लस वन तो four I cap, two plus two तो four J cap, plus two minus तो यहाँ पे जीरो आएगा, या अपन लिख सकते हैं जीरो के कैप। इसी प्रकार A vector minus B vector निकाल लेते हैं। तो बच्चों A vector minus B vector, ये माइनस ये अर्थात टू आई कैप, ये माइनस ये तो ये तो जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पे लिखेंगे जीरो जे कैप, ये माइनस ये तो ये माइनस माइनस प्लस का हो गया तो फोर यहाँ पे लिखेंगे के कैप। अब इन दोनों का A vector plus B vector और A vector minus B vector का हमें क्या करना है, क्रॉस प्रोडक्ट करना है, अर्थात सारणिक की मदद ले लेते हैं। तो देखिएगा A vector plus B vector cross product है A vector minus B vector is equal to I cap J cap K cap. A vector plus B vector के इकट्ठा लिखते हैं तो फोर फोर जीरो। इसी प्रकार A vector minus B vector के इकट्ठे लिखते हैं तो टू जीरो फोर। अब इसको सोल्व करते हैं, इसलिए आई कैप ये, ये छोड़ना है तो sixteen minus zero minus J cap, J के इसको छोड़ना है, इसको छोड़ना है तो सिक्सटीन माइनस ये भी zero plus K cap, K cap के लिए इसको छोड़ना है, इसको छोड़ना है तो जीरो माइनस एट, तो यहाँ पे zero minus eight is equal to sixteen I cap minus sixteen J cap minus eight K cap. ये अपने पास में प्राप्त हो गया A vector plus B vector cross product है A vector minus B vector, और अपन इसको मान लेते हैं कि ये है सी वेक्टर के बराबर, ये हमने माना।
क्यों माना? क्योंकि क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है कि इसकी लंब दिशा में मात्रक सदिश निकालना, अर्थात उस सी वेक्टर का मात्रक सदिश निकालना है, इसलिए हमने ये माना है। तो सी वेक्टर का मात्रक सदिश C cap equal to C vector upon C vector का परिमाण। सी वेक्टर यहां पर है, इसका परिमाण ले लेते हैं, तो ये हमें मिल जाएगा लंब दिशा में मात्रक सदिश इज इक्वल टू, और सी वेक्टर क्या है, ये है, ये हमने माना है क्योंकि हमें a plus B cross A minus B उसके लंब दिशा में पूछा है, वो इसे क्रॉस प्रोडक्ट से निकाल लिया। तो सी वेक्टर, तो 16 i cap minus 16 j cap minus 8 k cap upon under root 16 का स्क्वायर प्लस माइनस 16 का स्क्वायर प्लस माइनस 8 का square. C cap equal to 16 i cap minus 16 j cap minus 8 k cap upon दो सौ छप्पन प्लस दो सौ छप्पन प्लस सिक्सटी फोर का अंडर रूट। देखिएगा तो 16 i cap minus 16 j cap minus 8 k cap upon, इसको टोटल करते हैं तो 576 का अंडर रूट, और इसका वर्गमूल 24 के बराबर होता है, तो यहाँ पे लिख देंगे 16 i cap minus 16 j cap minus 8 k cap upon 24। 8 ऊपर से कॉमन ले लेते हैं, तो देखिएगा यहाँ पे 2 i cap minus 2 j cap minus k cap upon 3 प्राप्त होगा। ये हमारा क्या है, मात्रक सदिश है। ये किस में हो सकता है, दोनों में भी हो सकता है, प्लस में और माइनस में दोनों में भी। इसलिए ये पूछा है कि लंब दिशा में, उसके लंब दिशा में मात्रक सदिश, और यही हमारा आंसर है। तो ऐसे अपन क्वेश्चन को सोल्व कर लेते हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन 3। यदि एक मात्रक सदिश आई ए आई के साथ में पाई बाई थ्री, जे के साथ में पाई बाई फोर और के के साथ में न्यून कोण थीटा बनाता है, तो थीटा का मान ज्ञात कीजिए और इसकी सहायता से एक वेक्टर के घटक भी निकालना है। और ए वेक्टर कौन सा है, ए वेक्टर है मात्रक सदिश है, अर्थात उसका परिमाण किसके बराबर है, एक के बराबर है। तो दिया है कि ए वेक्टर का परिमाण इक्वल टू वन, और अपन मानते हैं कि माना जो ए वेक्टर है, माना A vector is equal to A one I cap plus A two J cap plus A three K cap है, ये अपन मान लेते हैं ए वेक्टर को। तो इसका परिमाण यहाँ पे निकालते हैं तो A one square plus A two square plus A three square का वर्गमूल इज इक्वल टू वन होगा। इसको अपन लिख सकते हैं A one square plus A two square plus A three square is equal to one. वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर ये प्राप्त हो गया। अब बोला है कि जो ये ए वेक्टर है, ए स्थिति सदिश है, वो आई के साथ में अर्थात एक्स एक्स के साथ में पाई बाई थ्री और जे के साथ में पाई बाई फोर और जेड एक्स के के साथ में थीटा न्यून कोण बनाता है। अर्थात अपन ये बात जानते हैं X X Y X Z X origin, मान लेते हैं ये बिंदु ए है और ये स्थिति सदिश ए वेक्टर है अपना जो दिया हुआ है ए वेक्टर, ये अपन मान लेते हैं, और इसके निर्देशांक X one Y one Z one है या निर्देशांक है। तो इसके घटक के रूप में अभी आपने लिखा A one I cap plus A two J cap plus A three K cap, ये हमने माना था घटक के रूप में, जहां पे A one A two A three क्या है, दिक अनुपात है। अब देखिएगा तो ये एक्स एक्स के साथ में यहाँ पे आई कैप, इसके अनुदेश घटक है जे कैप और यहाँ पे के कैप है। तो एक्स एक्स के साथ में ये ए वेक्टर कौन बनाता है, अल्फा, जिसको हम बोलते हैं दिशा कोण अल्फा। इसी प्रकार वाई एक्स के साथ में ये स्थिति सदिश जो कोण बनाता है उसको बोलते हैं अपन बीटा, और इसी प्रकार इसको बोलते हैं गामा। तो अल्फा बीटा गामा के मान हमें दिए हुए हैं pi by three, pi by four और थीटा। अर्थात यहाँ पे तो दिया है पाई बाई थ्री, यहाँ पे दिया है पाई बाई फोर और ये दिया है थीटा। तो दिशा कोण, दिशा कोण जो अक्षों के साथ में बनाए गए कोण हैं वो लेते हैं अल्फा बीटा गामा। धनात्मक अक्षों के साथ में एक्स एक्स के साथ में अल्फा, वाई एक्स के साथ में बीटा और इसी प्रकार जेड एक्स के साथ में गामा कोण बनाते हैं। और अल्फा बीटा गामा का मान अल्फा इक्वल टू दिया है पाई बाई थ्री, इसी प्रकार beta equal to pi by four और इसी प्रकार गामा इक्वल टू थीटा, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है। और इनका कोसाइन मान ही दिक कोसाइन कहलाता है, दिक कोसाइन।
अर्थात cos alpha, cos beta, cos gamma, ये क्या कहलाते हैं, दिक् कोसाइन। इनको हम बोलते हैं एल, इसको बोलते हैं एम और इसको बोलते हैं एन। तो यहाँ पे कोस अल्फा का मान दिया हुआ है, कोस अल्फा का मान कोस पाई बाई थ्री, ऐसे ही कोस बीटा का मान पाई बाई फोर और यहाँ पे कोस थीटा। तो बच्चों कोस पाई बाई थ्री तो इसका मान तो एक बटा दो होता है, कोस पाई बाई फोर इसका मान वन अपॉन रूट टू होता है और ये कोस थीटा ही रहेगा। और ये क्या है, एल एम एन, और ये हम पढ़ चुके हैं कि दिक्कोज्याओं के वर्गों का योग एक के बराबर होता है। हम जानते हैं कि L square plus M square plus N square is equal to one होता है, अर्थात ये एल, ये एम और ये एन, तो यहाँ पे रख देते हैं, इसलिए एक बटा दो का स्क्वायर एल का मान प्लस एक बटा रूट टू का स्क्वायर एम का मान प्लस कोस थीटा, एन का मान क्या है कोस थीटा, तो यहाँ पे cos square theta is equal to ये वन के बराबर है। तो एक बटा चार प्लस एक बटा दो plus cos square theta equal to one, या अपन इसको लिख सकते हैं फोर, तो one plus two plus cos square theta equal to one, तो three by four, three by four हो गया, और इसको अपन उधर भेज दे तो यहाँ तो कोस स्क्वायर थीटा ही मिलेगा और ये one minus three by four हो जाएगा, प्लस का है तो माइनस का, और यहाँ से एलसीएम लेंगे तो ये वन बाई फोर हो गया। इसलिए cos theta equal to one upon four का वर्गमूल is equal to one by two ये प्राप्त होगा। तो हमने प्लस की वैल्यू ले ली। तो ये हमारे पास में क्या हो गया, एन का मान प्राप्त हो गया, थीटा का क्या प्राप्त हो गया, एन का मान। अब हमें दिया हुआ है थीटा का मान निकाल लिया, अब हमें क्या दिया हुआ है उसके बाद में, तो यहाँ से एन का मान है थीटा निकालना हो हमें, तो देखिए theta equal to cos inverse one by two, और कोस इनवर्स वन बाई टू हमें देता है ये पाई बाई थ्री पे, तो थीटा तो यहाँ से मिल गया। अब इसके घटक निकालने, घटक, घटक भी पूछे हमें, वो हमने माना है A vector equal to A one I cap plus A two J cap plus A three K cap, ये हमने माने हैं इसके घटक।
और हमने ये भी सिद्ध कर लिया कि A one square plus A two square plus A three square is equal to one के बराबर होता है। ये दिक् अनुपात है और हम जानते हैं x equal to L R होता है और ये क्या है, दिक्कोज्या और दिक्कोज्याओं के समानुपाती संख्या दिक् अनुपात होते हैं, अर्थात ये a है और यहाँ पे इसको ए वन दिया है। इसी प्रकार y equal to M R, ये क्या है, दिक्कोज्या और उसके समानुपाती संख्या, ये क्या है, दिक् अनुपात। इसी प्रकार यहाँ पे z equal to N R, दिक्कोज्या और समानुपाती संख्या दिक् अनुपात, तो ये क्या है, दिक् अनुपात है। और यहाँ पे देखो इनका वर्ग करते हैं किसके बराबर है, वन के बराबर, तो इनका भी वर्ग करेंगे किसके बराबर आएगा, वन के बराबर, अर्थात L square R square plus M square R square plus N square R square बराबर वन के, यहाँ पे दिया हुआ है। अब यहाँ पे आर स्क्वायर कॉमन लेते हैं तो L square plus M square plus N square equal to one. हमें क्या निकालना है, आर का मान निकालना है, तभी तो हम इसके रूप में लिखेंगे घटक के रूप में, क्यों हमें क्या चाहिए, एक्स आर एक्स वाई जेड के मान चाहिए। तो देखिएगा इसलिए इसका मान किसके बराबर हो जाएगा, वन के, यहाँ से आर स्क्वायर बराबर वन, अर्थात आर बराबर एक प्राप्त हो गया। तो यहाँ पे जो है दिक् अनुपात है वो क्या हो जाएंगे, दिक्कोज्या हो जाएगी, अर्थात इसके घटक के रूप में लिखेंगे अपन। तो देखिएगा इसके घटक A vector is equal to A one, A one की जगह एक्स है और एक्स का मान अभी हमने निकाला एल के बराबर ही है, अर्थात one by two I cap plus one by root two L M का मान एक बटा root two J cap plus एक बटा दो, ये अब निकाल लिया हमने, एन का मान एक बटा दो के कैप। तो ये तो हो गया उसके घटक के रूप में और यही हमें पूछा है वो सिद्ध कर दिया, ये हमारा आंसर है। तो ऐसे अपन क्वेश्चन को सोल्व कर लेते हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन फोर। दर्शाना है कि A vector minus B vector cross product है A vector plus B vector, ये इसके बराबर हो कि two A vector cross B vector के बराबर है। तो ये तो हमारा लेफ्ट हैंड साइड है और ये हमारे पास में राइट हैंड साइड है। तो अपन लेफ्ट हैंड साइड को लेके चलते हैं, अगर राइट हैंड साइड लेके आ जाएंगे तो हम बोल देंगे सही बात है, अर्थात A vector minus B vector cross A vector plus B vector, ये हमने लेफ्ट हैंड साइड लेके चला। तो इससे करते हैं पहले, तो A vector cross A vector, फिर इसके साथ में plus A vector cross B vector plus, अब इसके साथ में प्रोडक्ट करते हैं क्रॉस प्रोडक्ट, तो देखिएगा यहाँ पे हो जाएगा ये माइनस, तो अपन minus B vector cross A vector और यहाँ पे minus B vector cross B vector.
ठीक है, ये इसके बराबर हो गया। अब देखिए, हम जानते हैं कि समान सदिश, समान सदिशों का, समान सदिशों का क्रॉस प्रोडक्ट, क्रॉस प्रोडक्ट किसके बराबर होता है? जीरो के बराबर होता है, शून्य के बराबर होता है, शून्य के बराबर। या तो अपन इसको सोल्व भी कर सकते हैं, ए वेक्टर तो उसके शून्य के बराबर आएगा। तो देखिए यहाँ पे लिखेंगे जीरो प्लस यहाँ पे अपन A vector cross B vector, और यहाँ पे देखो अपन जानते हैं कि A vector cross B vector होता है minus B vector cross A vector, अर्थात ये अपन जानते हैं ए वेक्टर क्रॉस ए से बी की तरफ होगा तो थीटा, और बी से ए होगा तो थीटा दूसरी तरफ होगा, दिशा दूसरी तरफ होगी, तो ये A vector cross B vector equal to minus B vector cross A vector. तो यहाँ पे इसकी जगह क्या लिखेंगे, ये लिख देंगे, अर्थात plus A vector cross B vector और यहाँ पे zero is equal to two A vector cross B vector, ये इसका मान हो गया और यही हमारे पास में राइट हैंड साइड था, ये हमने सिद्ध कर दिया। तो ऐसे आप इस क्वेश्चन को सोल्व कर लेते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन फिफ्थ, लैम्डा और म्यू का, म्यू का मान ज्ञात कीजिए। ये हमें दिया हुआ है कि इसका क्रॉस प्रोडक्ट जीरो के बराबर है। तो देखिएगा हमें दे रखा है, मान लेते हैं ये ए वेक्टर है कि A vector equal to two I cap plus six J cap plus twenty seven K cap. इसी प्रकार B vector equal to I cap plus lambda J cap minus plus mu K cap ये है, और A vector cross B vector zero के बराबर है, ये हमें दिया है। अर्थात यहाँ पे तो अपन प्रोडक्ट कर देते हैं सारणिक की सहायता से, तो I cap J cap K cap इसके घटक टू सिक्स ट्वेंटी सेवन, इसके घटक वन लैम्डा म्यू, और ये किसके बराबर है, जीरो के बराबर। सोल्व कर लेते हैं इसको, इसलिए I cap six mu minus twenty seven lambda minus J cap, यहाँ से देखिए टू म्यू माइनस, इसको छोड़ना है जे, इसको छोड़ना है तो टू म्यू माइनस ट्वेंटी सेवन, ऐसे ही प्लस के कैप में देखिए ये छोड़ना है तो टू लैम्डा माइनस सिक्स किसके बराबर है, जीरो के बराबर। अर्थात ये भी जीरो के बराबर है, ये भी जीरो के बराबर है, ये भी जीरो के बराबर है। तो यहाँ से तुलना से तुलना कर लेते हैं। तो six mu minus twenty seven lambda भी जीरो के बराबर है और two mu minus twenty seven ये भी जीरो के बराबर है और टू लैम्डा माइनस सिक्स ये भी जीरो के बराबर है। कंपेयर कर लिया इसके दोनों तरफ से। तो यहाँ से तो देखिए, यहाँ से lambda equal to six by two equal to three, तो हमें इसका मान तो मिल गया। ऐसे ही यहाँ से देखिए, इस वाले समीकरण से, इस वाले समीकरण से हमें मिल जाएगा म्यू का मान। तो two mu equal to twenty seven is equal to mu equal to twenty seven by two. तो यहाँ से हमें म्यू का मान मिल गया और यहाँ से लैम्डा का मान मिल गया और यही हमें क्वेश्चन में पूछा है, वो दोनों सिद्ध कर दिया। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्स। दिया हुआ है कि एक A vector dot B vector zero के बराबर है और A vector cross B vector वो भी जीरो के बराबर है। सदिश ए वेक्टर और बी वेक्टर के बारे में आप क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं ये बताना है। तो देखिए, ये हमें दिया है A vector dot B vector का मान जीरो, ऐसे ही A vector cross B vector वो भी जीरो के बराबर दिया हुआ है। हम जानते हैं कि A vector dot A vector उसको अपन लिख सकते हैं ए वेक्टर के परिमाण के स्क्वायर के बराबर, ये अपन जानते हैं। इसी प्रकार अगर अपन A vector cross B vector dot A vector cross B vector इसको भी अपन चाहें तो A vector cross B vector के परिमाण के स्क्वायर के बराबर लिख सकते हैं। ठीक है, ऐसे यहाँ से A vector dot B vector वो हम जानते हैं, A vector dot B vector वो बराबर होता है ए वेक्टर का परिमाण बी वेक्टर का परिमाण कोस थीटा के बराबर होता है। और इसी प्रकार ए वेक्टर, ये दो सदिशों का अदिश गुणा और ये क्रॉस प्रोडक्ट है, इसको डॉट प्रोडक्ट बोलते हैं। A cross B is equal to A vector का परिमाण बी वेक्टर का परिमाण साइन थीटा एन कैप। इसमें परिमाण और दिशा दोनों है, इसलिए ये सदिश गुणन है, इसमें केवल परिमाण ही है, दिशा नहीं है, इसलिए इसको अपन अदिश गुणन बोलते हैं और इसको सदिश गुणन बोलते हैं। अब देखिएगा, अगर अपन इस दोनों का वर्ग करके वर्ग करें यहाँ पे, तो अर्थात A vector dot B vector यहाँ पे वर्ग किया और यहाँ पे भी A vector क्रॉस वेक्टर इसका भी वर्ग किया और जोड़ देते हैं, और इसकी जगह अपन लिख सकते हैं यहाँ से A vector dot A vector की यहाँ से इस रूप से, अर्थात यहाँ पे तो अपन लिख सकते हैं mod A vector dot B vector का स्क्वायर, क्योंकि A vector dot A vector को मोड ऑफ ए वेक्टर के स्क्वायर के बराबर, प्लस यहाँ पे भी इसी रूप में देखिए A vector cross B vector के मोड का स्क्वायर ऐसे लिख सकते हैं, और A vector dot B vector इसका मान यहाँ से रख देते हैं। तो देखिएगा इसलिए इसका मान ये किसके बराबर है, इसके बराबर चल लेता है। तो देखिएगा यहाँ पे यहाँ लिख देते हैं मान, तो ए वेक्टर का परिमाण, बी वेक्टर का परिमाण और कोस थीटा का मोड का स्क्वायर, ऐसे ही प्लस यहाँ पे देखिए ए क्रॉस बी यहाँ से रख देते हैं, ए वेक्टर का परिमाण, बी वेक्टर का परिमाण, sine theta N cap mod का स्क्वायर, इसके बराबर ही रख दिया हमने, देखिएगा। और ये किसके बराबर है, इसकी जगह अपन रख सकते हैं ये वाले वैल्यू, इसलिए A vector dot B vector का स्क्वायर लिख देते हैं यहाँ पे, इसकी जगह ये प्लस इसकी जगह ये रखते हैं A vector cross B vector का स्क्वायर इज इक्वल टू, और ये इसके बराबर रहेगा। तो यहाँ पे अपन इसको सोल्व करते हैं, तो ए वेक्टर का स्क्वायर, बी वेक्टर का square mod cos square theta plus A vector का स्क्वायर, बी वेक्टर का स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा और एन कैप, और ये क्या एन कैप का मोड क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, तो वहां पे तो अपन लिख देंगे वन। हम जानते हैं कि mod of N cap equal to one होता है, इसलिए A vector dot B vector का square plus A vector cross B vector का स्क्वायर इज इक्वल टू, यहाँ पे देखो ए स्क्वायर का मोड का स्क्वायर यहाँ पे भी है तो कॉमन ले लेते हैं, तो ए स्क्वायर मोड को इस ले लिया, ऐसे ही इसको भी बी स्क्वायर के मोड को कॉमन है, इसको भी ले लेते हैं। तो यहाँ तो क्या बचेगा, कोस स्क्वायर थीटा, यहाँ लिखा कोस स्क्वायर थीटा का मोड कोस थीटा, कोस, और यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा, ये क्या हो गया, वन हो गया। और cos square theta plus sine square theta one देता है, तो वहां पे भी अपन वन लिख देंगे, क्योंकि हम जानते हैं cos square theta plus sine square theta किसके बराबर होता है, एक के बराबर होता है। इसलिए A vector dot B vector का square plus A vector cross B vector का square is equal to A vector के परिमाण का स्क्वायर बी वेक्टर के परिमाण का स्क्वायर और यहाँ पे वन। और ये हमें दिया है क्वेश्चन में, दिया है कि A vector dot B vector ये जीरो के बराबर है और A vector cross B vector ये भी जीरो के बराबर है, अर्थात यहाँ जीरो यहाँ जीरो रखेंगे, इसलिए zero plus zero is equal to A vector के परिमाण का स्क्वायर बी वेक्टर के परिमाण का स्क्वायर हो गया। दोनों तरफ वर्गमूल करने पे इसलिए ए वेक्टर का परिमाण बी वेक्टर का परिमाण जीरो के बराबर हो गया। तो यहां से अपन बोल सकते हैं कि या तो ए वेक्टर का परिमाण जीरो के बराबर होगा या बी वेक्टर का परिमाण जीरो के बराबर होगा या दोनों, दोनों शून्य के बराबर होंगे। और यही हमें पूछा है कि हमें ए वेक्टर और बी वेक्टर के बारे में बताना है कि या तो इसका परिमाण जीरो के बराबर हो सकता है या इसका परिमाण जीरो के बराबर हो सकता है, इसको देख के अपन बता सकते हैं, या फिर ये दोनों जीरो के बराबर हो सकते हैं। यही हमें क्वेश्चन में पूछा है कि इन दोनों की क्या कंडीशन है, वो हमें यही बताया है। ये देखो ए वेक्टर और बी वेक्टर के बारे में आपके क्या निष्कर्ष हैं, तो ए वेक्टर जीरो हो सकता है, बी वेक्टर जीरो हो सकता है, या दोनों जीरो हो सकते हैं, या दोनों का एक वेक्टर इसका परिमाण जीरो के बराबर हो सकता है, इसका परिमाण जीरो के बराबर हो सकता है, या दोनों का परिमाण जीरो के बराबर हो सकता है। ये इससे निष्कर्ष निकाल लिया। ठीक है बच्चों, तो बच्चों आज हमने इस सेशन में प्रश्नावली 10.4 के प्रश्न संख्या 1 से लेकर के प्रश्न संख्या 6 तक के प्रश्नों को हल करना सीखा है। बच्चों नेक्स्ट सेशन में प्रश्नावली 10.4, 7 और उसके आगे के प्रश्नों को हल करना सीखेंगे। ठीक है बच्चों, धन्यवाद।